पूरे चार घंटे ट्रैफ़िक में परेशान होने के बाद हम लोग आ गए लोकल ट्रेन में। वो ट्रैफ़िक का वीडियो नीचे दिया है, आप लोग देखो। हमें दादर में ट्रेन चेंज करके हुसैन अंकल के लोकेशन तक जाना था, लेकिन दादर में सबसे ज़्यादा भीड़ होती है तो दो तीन ट्रेन छोड़ने के बाद हम बैठ गए ट्रेन में। पर तभी पापा के सर में दर्द होने लगा तो मम्मी ने पापा का सर दबाया, फिर ऑटो रिक्शा पकड़ के हम आ गए हुसैन अंकल के घर। तो हमारे लिए और आप सबके लिए अंकल की तरफ़ से ये सरप्राइज़ था कि अंकल ले लिया है नया घर। और यह है इनका लिविंग रूम तो लिविंग रूम भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और अंकल ने नया सोफा भी खरीदा है और हम नाश्ता भी कर रहे थे और साथ में टीवी भी देख रहे थे क्योंकि अंकल ने नई टीवी भी खरीदी है। लिविंग रूम तो बड़ा था ही, लेकिन बेडरूम भी काफ़ी बड़ा था और ये एक मास्टर बेडरूम था और अंकल ने यहाँ का इंटीरियर डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनवाया है। तो आप लोग भी दुआ करो कि कभी हमारा भी ऐसे ही एक घर हो जाए। हम लोग आज दोपहर एक बजे से निकले थे और हम ट्रैफ़िक में फंस गए थे तो हमें काफ़ी भूख लगी थी और काफ़ी ज़्यादा रात भी हो गई थी तो हमने खाना खाया। तो मम्मी ने खाया चिकन लेग पीस और पापा के लिए आया था स्वीट डिश तो पापा ने खाया। तो आप लोगों को अंकल का घर कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना। Thank you bye.